मैं आशा करती हूँ कि सीजन वन की तरह आपको Umbrella Academy का सीजन टू भी बहुत पसंद आने वाला है। लेकिन अगर आपने सीजन वन नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स से लिंक आपको आसानी से मिल जाएगा। सीजन वन को देखना बहुत जरूरी है ताकि आपको सीजन टू की कहानी समझने में कोई परेशानी ना हो। जैसा कि पहले ही Umbrella Academy के बहुत सारे राज हमें पता चल चुके हैं, तो उन्हीं कैरेक्टर्स को लेकर ही सीजन टू की कहानी शुरू होती है, जहां नंबर फाइव पहले तो वानिया को कयामत लाने से नहीं रोक पाता। उसकी वजह क्या थी ये हमें सीजन वन में बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया है। सीजन टू में फाइव फिर से दुनिया को बचाने और कयामत को रोकने के लिए निकल पड़ता है। तो चलिए देखते हैं कि नंबर फाइव इसमें कामयाब हो पाता है या नहीं। जैसा कि नंबर फाइव सभी को टाइम ट्रैवल की मदद से बहुत पीछे ले आता है, लेकिन उसे अपने साथ इतने सारे लोगों को ले जाना पड़ता है जिससे Timeline में गड़बड़ हो जाती है और सभी लोग अलग-अलग जगहों और समय में आ जाते हैं। फाइव अमेरिका की एक सिटी में पहुंचता है जहां बहुत बुरी जंग हो रही थी, लेकिन फाइव देखकर हैरान रह जाता है कि वो जंग वानिया अकेले ही लड़ रही थी। वानिया अपनी खतरनाक पावर्स का इस्तेमाल करके बहुत ही आसानी से हर हमले को नाकाम बना रही थी। कुछ देर बाद वानिया के पास हेजल आ जाता है जो काफी उम्र का लग रहा था। हेजल फाइव को बताता है कि न्यूक्लियर वॉर के दौरान सारी Umbrella Academy खत्म हो जाएगी, जिस पर वो दोनों ये सब बदलने के लिए टाइम ट्रैवल करके वॉर से दस दिन पहले आ जाते हैं। फाइव हेजल से कहता है कि उन्हें अपने बहन भाइयों को ढूंढकर इस जंग के बारे में बताना होगा, क्योंकि अगर ऐसा ना किया तो सब फिर से खत्म हो जाएगा। नंबर फाइव अभी हेजल से बात कर ही रहा था कि तीन बहुत ही अजीब लोग उसे मारने के लिए तेजी से उसकी तरफ बढ़ते हैं। हेजल भी उन्हें देख लेता है और फौरन फाइव की पॉकेट में कुछ डालकर उसे वहाँ से भेज देता है। वो लोग हेजल को वहीं गोलियों से भून देते हैं। फाइव अपनी जान तो बचा लेता है, लेकिन वो एक आदमी एलियट के पास आता है। वो ऐसे अचानक से फाइव को देखकर बहुत डर जाता है और उसे एक नाइफ की मदद से खुद से दूर रहने का बोलता है, लेकिन कुछ ही देर में फाइव उसे सब समझाने की कोशिश करता है। दूसरी तरफ क्लॉज और बेन के पास ना तो कोई पैसे थे और ना ही रहने की कोई जगह, इसलिए वो सब कुछ भूलकर कोई ऐसा काम ढूंढने में लग जाते हैं जिससे उनको ढेर सारे पैसे मिल सकें। सीन्स कट होकर लूथर पर आते हैं जो अब बहुत फेमस किलर बन चुका था। एलिसन ने भी अपनी जिंदगी एक पॉलिटिशियन जॉन से शादी करके शुरू कर दी थी, जो ज्यादा कामयाब तो नहीं, लेकिन वो लोगों को उनका हक दिलाने के लिए काम कर रहा था। एलिसन अब बोल सकती थी। अब सबकी इतनी नॉर्मल और सादा सी जिंदगी से ऐसा लगता है कि फाइव के अलावा किसी को भी अपना पास्ट याद नहीं और वो लोग पूरी तरह से अपना मकसद भूल चुके हैं। क्लॉज बैंड के साथ मिलकर बहुत चालाकी से लोगों को जादू करके पागल बना लेता है और एक बाबा का रूप धारण करके बहुत सारा फेम और पैसे बटोरने लगता है। क्लॉज कुछ ही देर में बादशाहों वाली जिंदगी गुजारने लगता है। सभी लोग उसकी बहुत इज्जत करने लगे थे। खैर अब हम डिएगो पर आते हैं जो बिल्कुल पागलों वाले होलिये में एक मेंटल हॉस्पिटल में भर्ती किया गया था। इसकी वजह क्या थी ये हम पर एक राज ही था। नंबर फाइव अपने बहन भाइयों को ढूंढना शुरू करता है और ट्रैक करते हुए वो किसी तरह डिएगो के पास पहुंच जाता है। फाइव उसे सब याद करवाने और अपने साथ चलने का बोलता है, मगर डिएगो उसकी ना तो किसी बात पर यकीन करता है और ना ही उसके साथ चलने को तैयार होता है। खैर नंबर फाइव वहाँ से चला जाता है। डिएगो को मेंटल हॉस्पिटल में एक लड़की लीला मिलती है जो डिएगो जितनी ही पागल थी। अब इधर वानिया दिखाई जाती है जो एक कार एक्सीडेंट की वजह से बेहोश हो जाती है। कार के ओनर उसे उठाकर अपने साथ ले जाते हैं। याददाश्त चले जाने पर वो लोग वानिया को अपने घर में ही रख लेते हैं। वानिया कार्ल, उसकी वाइफ सिसी और उनके बेटे टॉम के साथ एक बहुत अच्छी जिंदगी गुजारने लगती है, क्योंकि वो लोग वानिया का बिल्कुल एक फैमिली मेंबर की तरह ख्याल रखते थे। सिसी का बेटा बीमारी की वजह से कुछ बोल या महसूस नहीं कर पाता था। इधर डिएगो लीला के साथ भागने की कोशिश करता है, लेकिन अचानक वहाँ वही किलर्स आ जाते हैं जिन्होंने हेजल की जान ली थी। वो लोग डिएगो और लीला पर अंधाधुंध गोलियां चलाने लगते हैं, जिस पर डिएगो और लीला खुद को बचाकर वहाँ से भागने लगते हैं और किसी तरह किलर से बचने में कामयाब हो जाते हैं। वो लोग कौन थे और उनके पीछे क्यों पड़े थे, ये हम पर एक मिस्ट्री है जो स्टोरी के एंड में पता चलेगी। दूसरी तरफ फाइव लूथर के पास आ जाता है और उसे पास्ट याद करवाने की कोशिश करता है, लेकिन लूथर भी उसकी बातों पर कुछ खास ध्यान नहीं देता और उसे बोलता है कि वो अपनी जिंदगी में खुश है, इसीलिए उसे फर्क नहीं पड़ता कि क्या होगा या क्या होने वाला है। फाइव उसकी बातें सुनकर काफी निराश होता है क्योंकि उसे उम्मीद थी कि लूथर उसकी बात को जरूर समझेगा। अब यहाँ सीजन में एक मजेदार सा ट्विस्ट अब आता है जब हमें पता चलता है कि एग्नेस हेजल की गोली से बच गई थी क्योंकि उसके सर में मेटल प्लेट फिक्स किया गया था। वो होश में आने के बाद फौरन अपनी कंपनी में आती है जहाँ का डेप्यूटी अब एजे था, यानी एग्नेस का डिमोशन हो चुका था। वो दिखने में बहुत अजीब था क्योंकि उसके मुंह की जगह एक गोल्ड फिश थी। एग्नेस को काफी गुस्सा आता है क्योंकि उसकी जगह एजे को दे दी गई थी। अब वो अपनी जगह लेने के लिए मंसूबा बनाने लगती है। इधर वानिया गाड़ी में बैठी होती है जहां लूथर उसे देख लेता है, लेकिन उसे देखते ही लूथर को सब याद आने लगता है और उसे फाइव की बातों पर यकीन आ जाता है। अब दूसरी तरफ जॉन को पुलिस पकड़ने आती है क्योंकि वो एक हड़ताल करने वाला था जिसमें वो सभी साया लोग मिलकर सभी काम रोकने वाले थे। एलिसन जॉन को बचाने के लिए पुलिसमैन को पीछे से एक बैट की मदद से हिट करने की कोशिश करती है, लेकिन वो जॉन को पकड़ लेते हैं, इसीलिए एलिसन काफी डर जाती है और उनसे रिक्वेस्ट करती है कि वो लोग जॉन को छोड़ दें। डिएगो और लीला पागल खाने से भाग जाते हैं और फाइव के पास आ जाते हैं ताकि वो उनकी मदद कर सके, क्योंकि उन्हें लगने लगा था कि वो दोनों खतरे में हैं और कोई उन्हें मार देगा। फाइव उनके साथ हेजल की दी हुई वीडियो देखता है जिसमें उन्हें सर रेजिनाल्ड दिखाई देते हैं। इधर क्लॉस पागलपंती करते हुए एक आदमी से उसकी कार लेने की कोशिश करता है, लेकिन तभी पुलिस उसे अरेस्ट कर लेती है।
जेल में उसकी मुलाकात जॉन से होती है। वो लोग एक दूसरे से काफी बातें करते हैं, लेकिन क्लॉस की शोहरत की वजह से वो जेल से जल्दी छूट जाता है। एलिसन जॉन से मिलने आती है तो उसे वहाँ क्लॉस की मौजूदगी का एहसास होता है और उसे ऐसा लगता है कि वो उसे जानती है। लूथर वानिया को ढूंढ लेता है और उससे मिलने के लिए आता है। तभी उसे पता चलता है कि वानिया की याददाश्त एक कार एक्सीडेंट होने पर पूरी तरह से चली गई है, जिस वजह से उसे ना अपने बारे में कुछ पता है और ना ही अपनी फैमिली के बारे में। दूसरी तरफ डिएगो फाइव के साथ सर रेजिनाल्ड के घर जाते हैं, जिसका पता उन्हें वो वीडियो देखकर चला था। वहाँ पहुंचकर फाइव देखता है कि सर रेजिनाल्ड ने अपने घर को नकली चीजों से डिजाइन किया था और वो सब उसने Umbrella Academy को बनाने के लिए किया था, जिसका मतलब कि सर रेजिनाल्ड पहले से ही Umbrella Academy बनाने की तैयारी कर रहे थे और वो जानते थे कि दुनिया में बहुत स्पेशल पावर्स वाले बच्चे पैदा होने वाले हैं। फाइव को वहाँ पोगो भी मिलता है जो अभी बहुत छोटा था। वो फाइव को नहीं पहचानता और उससे डरकर भाग जाता है। इधर डिएगो को सर रेजिनाल्ड मिलते हैं, जिससे डरकर डिएगो उन पर अटैक करने लगता है, लेकिन सर रेजिनाल्ड बड़ी चालाकी से उसे जख्मी करके वहाँ से चला जाता है। लीला उसे फॉलो कर रही थी, इसीलिए वो डिएगो को जख्मी देखकर अपने साथ ले आती है और उसका जख्म गहरा होने की वजह से डिएगो की मरहम पट्टी करना शुरू कर देती है। जल्द ही डिएगो ठीक हो जाता है। अब हमें यहाँ एक न्यू लव स्टोरी देखने को मिलती है जो डिएगो और लीला की थी। वो एक साथ बहुत रोमांटिक वक्त गुजारते हैं। यहाँ वानिया अपनी याददाश्त ना आने पर काफी परेशान थी, क्योंकि वो अपनी पहचान जानना चाहती थी और अपनी फैमिली से दोबारा मिलना चाहती थी। वो काफी उदास थी, इसीलिए गाड़ी लेकर बाहर आ जाती है, लेकिन कुछ दूर जाने पर वही किलर्स आ जाते हैं और वानिया पर गोलियां चलाने लगते हैं, लेकिन वो उनसे बचते हुए खेतों में चली जाती है। वो काफी डरी और गुस्से में होती है, जिस पर उसकी पावर्स एक्टिवेट हो जाती हैं और एक बहुत ही शानदार फाइट करके उन्हें मार डालती है। वो काफी हैरान कर देने वाला सीन था। वानिया की पावर की वजह से खेतों में बहुत बड़ा सर्कल बन जाता है और वहाँ से सारी फसल गायब हो जाती है। फाइव एलियट के साथ मिलकर उस रेडिएशन को महसूस कर लेता है जो वानिया की पावर से निकली थी, जिसके बाद वो उस जगह को ढूंढकर वानिया तक पहुंचने में कामयाब हो जाता है। फाइव वानिया को देखकर बहुत खुश होता है, लेकिन जब वानिया उससे मिलती है तो फाइव को पता चलता है कि उसे कुछ भी याद नहीं, क्योंकि एक्सीडेंट की वजह से वो अपनी याददाश्त खो चुकी है। फाइव उसे सब बताता है और वानिया को उसकी पिछली जिंदगी के बारे में याद करवाने की कोशिश करता है। दूसरी तरफ एलिसन को सब याद आ जाता है और वो फौरन क्लॉस से मिलने आती है। क्लॉस भी उससे मिलकर बहुत खुश होता है, क्योंकि एलिसन को देखकर उसे भी सब याद आ जाता है। वो लोग एक दूसरे से मिलने के बाद फौरन जॉन को जेल से रिहा करवाने आते हैं और इस सब में बेन उनकी मदद करता है। अगले दिन लूथर जॉगिंग करने निकलता है, लेकिन रास्ते में उसकी नजर एलिसन पर पड़ती है, जिसे देखकर वो गिर जाता है। एलिसन को देखकर लूथर फिर से फाइव का साथ देने को तैयार हो जाता है। वो अपने बॉस के पास आता है और एलिसन के बारे में बताकर उसे ढूंढने के लिए छुट्टी ले लेता है। जल्द ही वो एलिसन के घर पहुंच जाता है।
जहाँ उसे पता चलता है कि वो यहाँ अपनी शादीशुदा जिंदगी में बहुत खुश है, जिस पर लूथर उसे कुछ बोले बगैर ही जॉन से मिलकर वापस चला जाता है। एलिसन एक रेस्टोरेंट में जाती है, लेकिन वहाँ के ओनर उसे वहाँ से जाने का बोलते हैं क्योंकि वो रेस्टोरेंट बस व्हाइट लोगों के लिए था, साया लोग वहाँ खाना या कुछ ऑर्डर नहीं करवा सकते थे। एलिसन को उनकी बातों पर बहुत गुस्सा आता है और अपने मेंबर्स को बुलाकर वहाँ प्रोटेस्ट करने लगती है, लेकिन जल्द ही वहाँ पुलिस आकर उन्हें पकड़ लेती है। जॉन उनसे बात करने की कोशिश करता है, लेकिन वो लोग उसे बहुत बुरी तरह से पीटने लगते हैं, जिस पर एलिसन उन पर अपनी पावर्स का इस्तेमाल करती है। जॉन वो देखकर काफी हैरान होता है और एलिसन से बहुत नाराज हो जाता है क्योंकि उसने कभी जॉन को ना लूथर का बताया था ना क्लॉस का, और अब उसे पावर्स का भी पता चला है, इसीलिए वो गुस्सा होकर वहाँ से चला जाता है। इधर क्लॉस अपने एक्स बॉयफ्रेंड के पास आता है क्योंकि उसे लगता है कि वो उसे मिलिट्री में जाने से रोक सकता है, क्योंकि क्लॉस को फ्यूचर पता था और वो जानता था कि अगर उसका एक्स आर्मी में गया तो मारा जाएगा। दूसरी तरफ हम पर रिवील होता है कि लीला और कोई नहीं बल्कि एग्नेस की एडॉप्ट की हुई बेटी है। वो उसे बोलती है कि उन्हें किसी भी हाल में फाइव को पकड़ना है, बेशक इसके लिए उन्हें उसकी फैमिली को ही क्यों ना खत्म करना पड़े। लीला उसकी बात सुनकर कुछ खास खुश नहीं होती क्योंकि वो डिएगो से प्यार करने लगी थी। लूथर एलिसन की बातों से काफी निराश था, इसीलिए ठीक से फाइट नहीं कर पाता, जिस पर उसे वहाँ से निकाल दिया जाता है। लूथर अपने रूम में होता है, तभी वानिया उससे मिलने आती है। लूथर उसे बताता है कि उसकी फैमिली वानिया को ज्यादा अहमियत नहीं देती थी क्योंकि शुरू में उसके पास पावर्स नहीं थी, जिस पर वानिया काफी गुस्सा हो जाती है और वहाँ से वापस जाने लगती है। फाइव उसे रोकने की कोशिश करता है मगर नाकाम हो जाता है। एलिसन जॉन को समझाने की कोशिश करती है लेकिन वो उसकी किसी बात को भी समझ नहीं पाता। तभी वहाँ एलिसन को लूथर मिलता है और वो उसके पास आकर अपने और जॉन के बारे में बताती है। फाइव लीला डिएगो एक पार्टी में जाते हैं जहाँ सर रेजिनाल्ड आने वाले थे। तभी वहाँ डिएगो को ग्रेस यानी उनकी रोबोट मॉम मिलती है, मगर वो इंसान थी। तभी डिएगो को पता चलता है कि सर रेजिनाल्ड ग्रेस से बहुत प्यार करते थे, लेकिन किसी वजह से उनसे अलग हो गए और इसीलिए उन्होंने रोबोट बनाया जो बिल्कुल ग्रेस की तरह थी। फाइव अब हेजल की वीडियो की वजह से सर रेजिनाल्ड पर नजर रखने लगता है। फाइव को जान पाता इससे पहले सर रेजिनाल्ड को उसकी मौजूदगी महसूस हो जाती है और वो देखने आता है। तभी फाइव टाइम ट्रेवल करके एक जंप लगाता है, लेकिन वहाँ उन पर किलर्स अटैक कर देते हैं। वो तीनों किलर से बहुत शानदार फाइट करते हैं, लेकिन डिएगो को किलर मारने वाला था, लेकिन लीला उसे बचाने के बजाय फाइव के पीछे जाती है, जिस पर डिएगो बुरा मान जाता है। दूसरी तरफ वानिया बहुत रोती है, लेकिन वो देखती है कि टॉम कहीं नजर नहीं आ रहा, जिस पर वो पानी में उसका टॉय तैरते देखकर समझ जाती है कि टॉम पानी में डूब रहा है, जिस पर वो अपनी कमाल की पावर्स इस्तेमाल करके टॉम को बाहर ले आती है।
इधर क्लॉज अपने एक्स से काफी परेशान हो जाता है क्योंकि बहुत समझाने पर भी वो आर्मी में जाने पर तैयार होता है, इसीलिए वो फिर से नशा करने लगता है। इधर सर रेजिनाल्ड पोगो पर एक्सपेरिमेंट करते हैं, लेकिन कुछ टेक्निकल मसला हो जाने पर उन्हें वहाँ से पोगो को निकालकर एक स्पेशल ट्रीटमेंट देना पड़ता है। बहुत कोशिश के बाद वो पोगो को बचा लेते हैं। सीसी अपने हस्बैंड के साथ बिल्कुल भी खुश नहीं थी क्योंकि वो उसका जरा भी ख्याल नहीं रखता था, इसीलिए वो वानिया और टॉम के साथ वहाँ से जाने का फैसला करती है। फाइव काफी निराश होता है क्योंकि वो लोग अभी तक सर रेजिनाल्ड से बात नहीं कर पाए थे। तभी हमें पता चलता है कि लूथर ने सर रेजिनाल्ड से बात करने की कोशिश की थी, लेकिन उन्होंने लूथर की बहुत बेइज्जती की और उसकी किसी बात को कोई अहमियत नहीं दी, इसीलिए लूथर ने उन्हें छोड़ने का फैसला किया। यहाँ फाइव और डिएगो फैसला करते हैं कि वो लीला को अपनी टीम में शामिल नहीं करेंगे क्योंकि उसके पास कोई भी स्पेशल पावर्स नहीं थी। लीला को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, वो वापस एग्निस के पास आ जाती है। अब Umbrella Academy के सभी मेंबर इकट्ठे होते हैं, लेकिन एलियट उन्हें भी बोर कर देता है, जिस पर वो कोई भी जरूरी बात नहीं कर पाते। यहाँ हमें पता चलता है कि किलर्स और कोई नहीं बल्कि एग्निस के आदमी हैं। वो उन्हें डिएगो को मारने का ऑर्डर देती है क्योंकि एग्निस समझ गई थी कि लीला को डिएगो से प्यार हो गया है, जो उनके मिशन के लिए एक खतरा है। किलर्स डिएगो को खत्म करने आते हैं, जिस पर वो बहुत ही चालाकी से उन्हें ट्रैप करके एक आदमी को ब्लास्ट से उड़ा देता है। वो लोग ये देखकर काफी गुस्से में आ जाते हैं। दूसरी तरफ एलिसन, क्लॉज और वानिया मिलकर बहुत अच्छा टाइम स्पेंड करते हैं। फाइव को लीला ट्रैप करके ले आती है, तभी वहाँ एग्निस आ जाती है और फाइव को समझ आ जाता है कि लीला अभी तक उन्हें सिर्फ धोखा दे रही है। एग्निस फाइव को ले जाकर एक डील ऑफर करती है, अगर उसने कमीशन के सारे लोगों को मार दिया तो वो उसे 2019 में जाने के लिए सूटकेस देगी, जिस पर वो वानिया को शांत करके रेडिएशन को कंट्रोल कर सकता है, जिससे ना तो दुनिया तबाह होगी और ना ही कोई कयामत आएगी। फाइव उसे कुछ देर सोचने के लिए टाइम मांगता है। इधर क्लॉज अपनी जिंदगी से बोर हो गया था और अपने भक्तों के सामने जाकर सारा सच बता देता है, लेकिन कोई भी उसकी बात पर यकीन नहीं करता, जिस पर क्लॉज को गुस्सा आ जाता है और वो एक आदमी से लड़ने लग जाता है, जिससे सभी लोग चले जाते हैं। कुछ देर बाद वहाँ क्लॉज का बॉयफ्रेंड आ जाता है, जो उसे आखिरी बार मिलने आया था क्योंकि वो आर्मी ज्वाइन करने के लिए जा रहा था। एलिसन जॉन को भी मना लेती है और एक साथ वो बहुत एंजॉय करते हैं, जिस पर एलिसन बहुत खुश होती है। सर रेजिनाल्ड Umbrella Academy के सभी हीरोज को डिनर के लिए बुलाते हैं। उन्हें लगता है कि शायद सर रेजिनाल्ड उनको कुछ अहम खबर देने वाले हैं, लेकिन उनसे मुलाकात पर पता चलता है कि वो बस उनसे मिलना चाहते थे, लेकिन सर रेजिनाल्ड उनसे मिलकर कुछ खास खुश नहीं होते और सभी को उनकी नाकामियों का बताते हैं। साथ ये भी एहसास दिलाते हैं कि उनके पास बहुत खास पावर्स हैं, लेकिन वो उनका इस्तेमाल नहीं करते बल्कि उन्हें वेस्ट करते हैं। सर रेजिनाल्ड फाइव को अकेले में ले जाते हैं ताकि उससे बात कर सकें। वो फाइव को टाइम ट्रैवल की सही फ्रीक्वेंसी इस्तेमाल करने की इक्वेशन बताते हैं ताकि वो किसी गलत जगह फंस न जाए। इधर किलर्स लूथर और बाकी सब के अड्डे पर आ जाते हैं, लेकिन उन्हें वहाँ एलियट के अलावा कोई नहीं मिलता। किलर्स अपने साथी के मर जाने पर बहुत गुस्सा थे, इसीलिए वो लोग एलियट को बहुत खौफनाक मौत देते हैं। फाइव को लगा था कि सर रेजिनाल्ड उनकी कयामत रोकने में कोई मदद करेंगे, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता, इसीलिए वो एग्नेस के पास आकर उसकी डील कबूल कर लेता है। सिसी और वानिया वहाँ से भागने वाले थे, लेकिन अचानक वहाँ कार्ल आ जाता है। इधर फाइव कमीशन के लोगों को मार डालता है। फाइव अपने काम में बहुत ही माहिर था। वो एग्नेस के कहने पर एजे को अपने साथ ले जाता है और एग्नेस के हवाले कर देता है। वो उसे सूटकेस देती है, लेकिन साथ ये भी बताती है कि फाइव के पास बस 19 मिनट्स हैं। फाइव को बहुत गुस्सा आता है क्योंकि एग्नेस ने ये बात उसे डील करते वक्त नहीं बताई थी। खैर, टाइम ना होने पर फाइव फौरन से सूटकेस इस्तेमाल करता है। इधर कार्ल वानिया को अपनी वाइफ से दूर रहने का कहता है, लेकिन वानिया उसे बताती है कि वो कार्ल से नहीं बल्कि मुझसे प्यार करती है और वो लोग एक साथ रहने वाले हैं। इधर एजे को पकड़कर एग्नेस कमीशन पर अपना कब्जा कर लेती है, लेकिन किसी को भी एग्नेस पसंद नहीं थी क्योंकि वो बहुत ही बुरी इंसान थी। फाइव फौरन से सभी को इकट्ठा करता है। इधर बेन क्लॉस की बॉडी में आ जाता है और फिर से जिंदगी के खूब मजे लेता है। फाइव वानिया को लेने आता है, पर वो सिसी की वजह से उसका साथ देने से इनकार कर देती है, लेकिन तभी सिसी उसे चीट करती है और पुलिस उसे किडनैपिंग के जुर्म में पकड़ ले जाती है। बेन और डिएगो की काफी अच्छी दोस्ती थी, इसीलिए जब डिएगो को पता चलता है तो वो उससे मिलकर और बात करके काफी खुश होता है। इसके बाद वो एलियट की बॉडी दफन करने आता है। तभी वहाँ लीला डिएगो से बात करने आती है। इधर एलिसन के घर किलर आ जाते हैं और जॉन पर अटैक कर देते हैं। एलिसन आकर फौरन उन्हें अपनी पावर से एक दूसरे को मारने का ऑर्डर देती है, जिस पर एक किलर मर जाता है। दूसरी तरफ फाइव के पास वक्त खत्म हो जाता है और वो बस लूथर और क्लॉस को ही ला पाता है, इसीलिए वो सूटकेस को फेंक कर दूसरा प्लान सोचने लगता है। इधर पुलिस वानिया को बहुत टॉर्चर करती है क्योंकि उन्हें लगता है कि वो कोई एजेंट है जो उनकी कंट्री में घुसकर कोई खुफिया काम कर रही है। फाइव प्लान करता है कि अगर वो लोग इकट्ठे मिलकर कमीशन का मुकाबला करें तो बहुत जल्द वो लोग कोई ना कोई रास्ता निकाल कर कयामत को रोक सकते हैं। वो लूथर को टाइम ट्रैवल की कुछ थ्योरी बताता है। लीला एग्नेस के साथ मिलकर कमीशन का काम करने आ जाती है। साथ वो डिएगो को भी मना कर ले आती है। अब यहाँ डिएगो को टाइम ट्रैवल के बारे में समझाया जाता है, लेकिन एक वीडियो वो देखता है कि वानिया की वजह से फिर से बहुत बड़ी मुसीबत आने वाली है। दूसरी तरफ एक बहुत ही अजीब बात होती है। टॉम और वानिया एक दूसरे के साथ कनेक्ट हो जाते हैं और उसे भी वानिया के साथ झटके महसूस होते हैं। तभी कार्ल डर कर शूट कर देता है, लेकिन बुलेट टॉम से टकराकर कार्ल को लग जाती है और वो वहीं मर जाता है। इधर फाइव का ओल्ड वर्जन आ जाता है। अब दो नंबर फाइव होने की वजह से एक को मैं ओल्ड फाइव कहकर बुलाने वाली हूँ ताकि आपको स्टोरी समझने में कोई दिक्कत ना हो। अब लूथर ओल्ड फाइव के साथ मिल जाता है और फाइव को मारने की प्लानिंग करता है ताकि वो टाइम को ठीक कर सके। इधर वानिया बहुत ज्यादा गुस्से में आ जाती है क्योंकि अब तक हुई सारी बातों की उसे फ्लैशबैक्स आते हैं जिससे उसकी याददाश्त वापस आ जाती है। वानिया की अल्ट्रा रेडिएशंस एक्टिव हो जाती हैं और वो फिर से बहुत खतरनाक हो जाती है। इधर डिएगो, एलिसन और क्लॉस वानिया को शांत करने पुलिस स्टेशन आ जाते हैं, लेकिन रेडिएशन ज्यादा होने पर वो लोग वहाँ नहीं पहुँच पाते। लेकिन तभी बेन बड़ी आसानी से उस तक पहुँच जाता है और उसके अंदर जाकर वानिया से बात करने की कोशिश करता है। तभी हमें पता चलता है कि अब वो परमानेंटली खत्म होने वाला है क्योंकि उसका वक्त पूरा हो चुका था। वानिया उससे मिलकर बहुत अच्छा महसूस करती है। बेन उसे गले से लगाकर उसके गुस्से को अपने अंदर जज्ब कर लेता है और हमेशा के लिए गायब हो जाता है। वानिया ठीक हो जाती है और आकर अपनी बहन और भाइयों से मिलती है। एजे अब एक प्लान बनाकर लीला तक एक फाइल भिजवाता है जिससे उसे पता चलता है कि कमीशन ने उसके माता पिता को फाइव के साथ मिलकर मार डाला था और उसे वहाँ से छुड़ा लिया था, तो वो बहुत गुस्से में आ जाती है। इधर नंबर फाइव और ओल्ड फाइव की लड़ाई शुरू हो जाती है, लेकिन फाइव उसे किक करके सूटकेस के साथ Timeline में फेंक देता है, जिस पर सूटकेस टूट जाता है, जो एक बुरी खबर थी। इधर हमें पता चलता है कि सर रेजिनाल्ड की जगह एक एलियन ने ली हुई थी और वो वहाँ पर एक जंग शुरू करने वाला था। वानिया घर आती है तभी उसे पता चलता है कि टॉम को जब उसने पानी से निकालकर सांस दी थी तो उसकी पावर्स टॉम में भी आ गई थी। वो टॉम को शांत करती है। एग्नेस फाइव की दुश्मन बन जाती है और लीला के साथ उसे खत्म करने का प्लान बनाती है और अपनी पूरी टीम के साथ Umbrella Academy के हीरोज से लड़ने आती है। सभी हीरोज भी उनका मुकाबला करने को तैयार थे, लेकिन इतनी ज्यादा तादाद में लोग देखकर वो काफी डर जाते हैं। तभी वानिया एक जोरदार रेडिएशंस निकालकर सभी लोगों को मार डालती है। वो काफी शानदार नजारा था, लेकिन एग्नेस और लीला खुद को प्रोटेक्ट कर लेते हैं। और इधर हम पर रिवील होता है कि लीला के पास भी सुपर पावर्स थी जो बहुत ही कमाल थी, क्योंकि वो किसी की भी पावर कॉपी कर सकती थी। लीला वानिया की पावर कॉपी करके उन पर जवाबी वार करती है, लेकिन कॉपी होने की वजह से वो इतना पावरफुल नहीं था। लीला अंदर आ जाती है, जिस पर सभी लोग उस पर इकट्ठा हमला करते हैं ताकि फाइव उसे सच बता सके। तभी लीला को पता चलता है कि फाइव ने एग्नेस के कहने पर ही लीला के माता पिता को मारा था। अब यहाँ एग्नेस आकर फाइव को हथियार डालने का कहती है, मगर फाइव ऐसा नहीं करता, जिस पर वो सभी को शूट कर देती है। लेकिन पीछे से आकर किलर एग्नेस को मार डालता है, क्योंकि उसे पता चल चुका था कि एग्नेस उसे अपने फायदे के लिए बस इस्तेमाल कर रही थी। इधर फाइव थोड़ा होश में होता है, इसलिए वो टाइम को थोड़ा पीछे ले जाता है, जिस पर समा वहाँ आ जाता है, जहाँ एग्नेस आकर उन्हें हथियार डालने का कहती है। फाइव फ्यूचर देख चुका था, इसलिए वो एग्नेस को बातों में उलझाता है और किलर के आने का इंतजार करता है। किलर आकर एग्नेस को शूट कर देता है, जिस पर सभी लोग जिंदा बच जाते हैं सिवाय एग्नेस के। Umbrella Academy के लोग वापस आ जाते हैं, जिससे उन्हें पता चलता है कि अब कोई कयामत नहीं आएगी, क्योंकि वो लोग कयामत के एक दिन बाद आए थे और दुनिया बिल्कुल ठीक थी। तभी उन्हें सर रेजिनाल्ड मिलते हैं जो बिल्कुल ठीक थे और सुपर हीरोज की एक न्यू टीम को ट्रेन कर रहे थे, जिसे स्पैरो अकेडमी का नाम दिया गया था। वो लोग एक दूसरे को देखकर काफी हैरान होते हैं और यही सीजन टू की क्यूरियस एंडिंग हो जाती है। Thank you for watching.